शुरू कर दी है। आप देख सकते हैं मैदान इस वक्त पहुंच चुके हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं surbhi cow farm nagaur और मैं प्रेमाराम स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की video साँखला डेरीफार्म जानकी दास से पवन कुमार जी के फार्म की है। ये गांव जानकी दास, तहसील सूरतगढ़, जिला गंगानगर, राजस्थान में स्थित है। आज के video में आपको दो गायें सेल के लिए उपलब्ध करवाई जाती है। दोनों की दोनों ताज़ा ब्याई हुई है और एकदम रिजनेबल कीमत में, यानी सस्ती गायें हैं। ये जो गाय आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, अच्छी कद काटी, फुल हाइट लेंथ की है, लंबा ऊंचा कद है, शानदार हैवी अडर साइज है। आप अडर को देख पा रहे हैं, फुल फिट टाइट कॉम्पैक्ट जोशीला अडर है और उस पर दूर दूर स्पेस वाले सुंदर थनों की बनावट है। लंबी पतली ब्लैक गुच्छे के साथ में गुच्छेदार टेल है, शो क्वालिटी के सींग है, परफेक्ट क्वालिटी का हम्प है। ये एकदम अच्छी क्वालिटी की सुंदर चेहरे मुर्रे की बढ़िया क्वालिटी की सेकंड लैक्टेशन की गाय है और ताज़ा ब्याई हुई, नीचे फीमेल काफ यानी बछड़ी है, पाँच दिन की ब्याई हुई है। ये जो आप दूसरे नंबर की वाइट कलर की गाय स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये भी शुद्ध देसी गाय है, लेकिन इसकी थोड़ी केयर कम है, यानी इसकी देखभाल उतने अच्छी तरीके से सेवा भाव से नहीं की गई है, जिसकी वजह से गाय थोड़ी एकदम कमज़ोर दिखाई देती है। ये भी सुंदर चेहरे मुर्रे की है, सर पर जचते हुए मुक्की भर के सींग है, एक झूलती हुई झालर नुमा गल कंबल है, सुंदर सी नाभि की बनावट है, अच्छी क्वालिटी का अडर है और उस पर दूर दूर स्पेस वाले सुंदर मुटिया थन है। और इसके पीछे भी फीमेल काफ है, ये भी सेकंड लैक्टेशन में दो दिन की ब्याई हुई है। इसके जो पीछे फीमेल काफ है वो सौ प्रतिशत शुद्ध tharparkar ब्रीड का है। ये गाय भी शानदार अच्छी कद काटी की है। इसके भी एक लंबी ब्लैक गुच्छे के साथ में गुच्छेदार टेल है जो जमीन को छू रही है, गाय की सुंदरता को और बढ़ा देती है। आप इसका फीमेल देख पा रहे हैं, बहुत अच्छी क्वालिटी का फीमेल है इसके पीछे। तो ये वाइट वाली गाय भी अच्छी ब्रीड लाइन की है, थोड़ी दुबली पतली होने की वजह से उतना हम्प उभर कर दिखाई नहीं दे रहा है। आपको पता ही है, जो पशु रखते हैं वो ये बात को जानते हैं कि गायों की जब केयर की जाए तब उसके ब्रीड करेक्टर अच्छे ढंग से दिखते हैं। दोनों की दोनों गायें ठंडे और शांत स्वभाव की, शालीन प्रवृत्ति की है, अच्छी मिल्क कैपेसिटी की है, रिजनेबल कीमत की है और एकदम पॉली और नरम चुवाई की, बिना छर्रे वर्रे की, किसी भी प्रकार की कोई अनावश्यक हलचल गायों में नहीं है। और हाँ, जो भी भाई आज पहली बार अपने चैनल के माध्यम से ये video देख पा रहे हैं, उन सभी भाइयों से मेरी रिक्वेस्ट है कि वो अपने चैनल surbhi cow farm nagaur को SUBSCRIBED करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल बेल वाले घंटे के निशान को सिलेक्ट करें ताकि आपको हर video का नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहे। आपको खाली बाल्टी दिखा दी गई है।
पूरे मिल्किंग का वीडियो आपको दिखाया जाएगा। आप वीडियो को ध्यान से देखें, गायों के थनों की धारों को देखें, गायों में दूध कितना निकलता है वो कैपेसिटी आपको पता लग जाएगी। अच्छी क्वालिटी की गायें हैं, ठंडे शांत स्वभाव की है और सबसे मेन बात यह है कि दोनों गायें रीजनेबल कीमत में सेल के लिए उपलब्ध करवाई जाती है। तो जो भी भाई देसी गाय खरीदना चाहता है उसके लिए ये शानदार ऑप्शन है। और इन गायों के अलावा भी भाई साहब के फार्म पर और भी गायें मौजूद है, तो आप कोई दूसरी गाय खरीदना चाहते हैं तो फार्म पर विजिट करके देख परख कर आप गाय को खरीद सकते हैं। विजिट करने के बाद आपको हर प्रकार की सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी और जो भी गाय आपको पसंद आती है वो गाय आप खरीद सकते हैं। या भाई साहब के फार्म की कोई भी गाय आपको जमती नहीं है या गाय का आपको कीमत नहीं जमती है तो आसपास से ज़मींदारों के यहाँ से आपको दूसरी गाय खरीद के दिलवा दी जाएगी। वीडियो को अंत तक पूरा देखें, वीडियो में पूरी मिल्किंग दिखाई जाएगी, गायों के स्वभाव से आप वाकिफ हो जाएंगे। अच्छी क्वालिटी की गायें हैं। ये जो वाइट वाली गाय है ये दो दिन की ब्याई हुई है और पूरे दिन का दस लीटर मिल्क इसके नीचे रेडी है। और जो ब्लैक वाली गाय है, ब्लैक चॉकलेटी कलर की, वो गाय पाँच दिन की ब्याई हुई है और उसके नीचे बारह से तेरह लीटर मिल्क रेडी है। पूरे पीक पर आएगी तब तक ब्लैक वाली गाय चौदह लीटर से प्लस पर डे का मिल्क निकाल सकती है और ये जो वाइट वाली गाय है ये बारह से तेरह तेरह से प्लस पर डे का मिल्क निकाल सकती है। बात करते हैं प्राइस की, तो दोनों गायों की प्राइस पचपन हज़ार रुपये डिमांड की गई है। जो भी इच्छुक बायर है उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो फार्म पर उपस्थित होकर दो टाइम देख परख अपने हाथ से मिल्किंग करके गायों को खरीद सकते हैं। या फिर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो पवन जी के कॉन्टैक्ट नंबर eight nine five five six nine five zero five two पर संपर्क करके और अधिक जानकारी हासिल कर सकते हैं। ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी आपको मिल जाएगी। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, लाइक करना नहीं भूलें। कमी रह गई हो तो कमेंट करें, अगले वीडियो में सुधार करेंगे। फिर मिलते हैं इसी प्रकार के एक और यूनिक वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।